कई बार वो जो हमें दिखता नहीं, हमें उसी को सबसे ज़्यादा देखना होता है, क्योंकि लोग हमेशा आपको वो नहीं बताएंगे जो वो फील करते हैं, जो वो सोचते हैं। कई बार लोग अपनी सीक्रेट feeling को हाइड करने की कोशिश करते हैं, अपनी feeling को आपको नहीं बताते, जिसकी वजह से आप ये नहीं जान पाते कि लोग आपके लिए कैसे हैं या आपके साथ ठीक है भी या नहीं, वो लोग आपकी बातों में इंटरेस्ट ले भी रहे हैं या नहीं, इस चीज़ का अंदाज़ा आपको नहीं हो पाता। आज हम यही जानेंगे कि लोगों को देखकर, उनके पास बैठकर, उनकी वाइब से और उनके इमोशन से ये कैसे जान पाएं कि लोग वाकई में आपके लिए ठीक हैं या गलत हैं। आप बस जुड़े रहो इस वीडियो में आखिरी तक, और अगर आप अब तक मेरे साथ इंस्टाग्राम पर नहीं जुड़े हो तो प्लीज़ वहां ज़रूर जुड़ जाओ, क्योंकि मेरी सारी अपडेट आपको सबसे पहले इंस्टाग्राम पर मिलेगी। अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले उनके पहनावे पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, उनकी बॉडी लैंग्वेज को देखना चाहिए, यानी उन्होंने क्या पहना है वो मायने रखता है। जैसे अगर वो कोट टाइप कुछ पहन कर आते हैं या फॉर्मल में हैं तो इसका मतलब है वो अपनी बात को सही साबित करने वाले मोड में हैं, यानी कुछ जिम्मेदार टाइप खुद को शो करना चाहते हैं। और अगर वो नॉर्मल ड्रेस में है जैसे जीन्स टी शर्ट, तो वो बस कंफर्टेबल फील करना चाहते हैं। अब अगर वो फॉर्मल में हुए तो आपको थोड़ा सतर्क होकर ही बात करनी चाहिए, वरना आप नॉर्मल हंसी मजाक कर सकते हो। इसके बाद वो आपसे गर्दन सीधी रखकर बात करते हैं तो वो वाकई कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं, और वो जरा झुक कर बैठे हैं, सर नीचे करके रखते हैं तो उनका कॉन्फिडेंस जरा लो है। और वो अगर चौड़े होकर बैठे रहते हैं, मतलब स्टाइल वगैरह मारते हैं, तो कहीं ना कहीं उनमें ईगो वाला पॉइंट जरूर है। और यार उनके फिजिकल मूवमेंट पर नजर डालो, जैसे उनका आपसे डिस्टेंस कितना है, वो हंसते हुए आपकी तरफ गिर रहे हैं या आपसे दूर जा रहे हैं। अगर वो आपकी तरफ गिरने लगते हैं तो वाकई आपके साथ कंफर्टेबल फील कर रहे हैं, पर अगर वो दूसरी साइड जाते हैं, दूसरी साइड गिरते हैं, तो वो जरा सतर्क रहने वाले इंसान हैं जो अपने आप पर बहुत ज्यादा कंट्रोल रखता है। और अगर वो हाथों को क्रॉस करके बैठे हैं तो वो ज़रूर बोर भी हो सकते हैं और गुस्सा भी शो करने वाले हो सकते हैं, क्योंकि हाथ फोल्ड करके बैठना ये दिखाता है कि आप खुद में रहने वाले इंसान हो, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, जबकि ज़बरदस्ती किसी को हर्ट करना अच्छा नहीं होता। इसके बाद अगला है कि अपनी इंट्यूशन को जानने की कोशिश करो। कई बार हमारी इंट्यूशन गलत नहीं बोलती। हमें पहले लग रहा होता है कि हमारे साथ शायद ऐसा हो सकता है, मगर हम उसे इग्नोर करने की कोशिश करते हैं और बाद में ऐसा जब हो जाता है तो हमें काफ़ी ज़्यादा हैरानी होती है। तो इस चीज़ को ज़रा बढ़ावा दो दोस्तों। किसी की बातों से, उसके हाव भाव से अगर आपको फील हो कि कुछ गड़बड़ है या आपको भरोसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो इस बात पर काफ़ी गौर किया करो और अपना शक ज़रा दूर करने की कोशिश किया करो और उनकी बातों पर फोकस जरूर रखो। बातों बातों में वो आपको क्या बताना चाहते हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है, जरा उसके ऊपर गौर किया करो। कहीं वो सिर्फ अपनी तारीफ तो नहीं करते, कहीं वो अपनी डार्क साइड आपसे छुपा तो नहीं रहे। तो ये सब आपको बहुत सोचना है, उसके बाद ही किसी पर भरोसा करना है। और इसके बाद है emotional एनर्जी को फील करो।
देखो यार, कई बार ऐसा होता है कि बंदे से वाइब अच्छी नहीं मिलती, मतलब पॉजिटिविटी नहीं आती। कभी-कभी हम बहुत जोश में होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, मगर सडनली किसी से मिलने के बाद हमें बस नींद आने लग जाती है और हम बोर होने लग जाते हैं। तो ऐसे बंदे आपकी मेंटल हेल्थ को ज़रा ठेस पहुंचा सकते हैं, तो इन पर ज़रा ध्यान दो और उनकी आंखों पर ध्यान दो। अपनी बात बोलते हुए वो आपसे आंखें मिला रहे हैं या बस इधर-उधर देखकर अपनी बातें बोल रहे हैं। ऐसा करना ठीक नहीं है। इस वाइब को, इस बात को कभी इग्नोर मत करो। आपको बस अपने सेंसर को तेज करना है। और इस पर मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है, आप चाहो तो देख सकते हो। आपको बस सिक्स सेंस Undiscovered Truth लिखकर सर्च करना है और वो वीडियो आ जाएगी। और दोस्तों, लोगों की टोन पर ध्यान दिया करो। उनकी बात आपके साथ कैसी है, वो अपनी बात बात के तरीके से ही कहते हैं या टोंट मार रहे हैं आपको, आपसे किस तरह से पेश आते हैं, ये सब यार अपने आप आपको बता सकता है कि आपको उनके साथ बिहेव कैसा रखना चाहिए। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करो और comment में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये बातें कैसी लगी। इसके साथ ही मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ना मत भूलना यार। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करो, इंस्टा पर आओ और फॉलो कर लो। ये बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से जुड़ जाओ। तो अभी के लिए बस इतना ही। मैं मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।